नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। तो साथियों, यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों को सबसे बड़ा इंतजार है कि इसका रिजल्ट कब जारी होगा। ठीक है साथियों, उसी क्रम में प्रवीण कुमार जी जो यूपी ट्रिपल एस सी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने बताया था कि हम जो रिजल्ट जारी करेंगे lekhpal का, क्योंकि ये बड़ी भर्ती है, आठ हज़ार पिचासी पदों पर भर्ती हो रही है, इसका रिजल्ट हम फरवरी में जारी कर देंगे। ठीक है, उसके बाद डीबी की प्रक्रिया चलाई जाएगी, ऐसा उन्होंने आशा जताई है कि हम ये कर देंगे। लेकिन उन्होंने एक पॉइंट और बोला था कि अगर ये सारे केस जनवरी में निपट जाते हैं तभी ऐसा संभव हो सकता है। ठीक है साथियों, तो क्या ऐसा संभव है कि सारे जितनी भी याचिका पड़ी हुई हैं इस पे यूपी ट्रिपल एस सी में lekhpal के लिए, कि सारे केस तुम्हारे जनवरी में फिनिश हो जाएंगे? क्या आपको उम्मीद है? तो उसी क्रम में चर्चा करूंगा आपसे मैं। तो देखो, एक प्रश्न आपको मालूम ही है, उज्ज्वला वाला प्रश्न। उज्ज्वला वाले प्रश्न की सुनवाई होनी थी 19 दिसंबर को। ठीक है, 19 दिसंबर को सुनवाई थी। 19 दिसंबर की सुनवाई में क्या हुआ वो जान लो। सबसे पहले मैंने पहले भी बताया था कि जो काउंटर एफिडेविट होता है या रिजॉइंडर होता है, एफिडेविट होता है, दोनों मतलब जो जिसने याचिका की है और जो आयोग है, दोनों की तरफ से सबमिट किया जा चुके हैं। इसमें ज़्यादा तारीख तो नहीं लगेंगी, लेकिन ये जो तारीख है 19 दिसंबर वाली, अब ये तारीख बढ़कर हो गई है 4 जनवरी। ठीक है साथियों, कितनी हो गई है? 4 जनवरी को अब इसकी सुनवाई होगी। अब आशा तो ये की जाती है कि 4 जनवरी को इसका ऑर्डर रिजर्व हो जाए, सीधी बात यह है, और बाद में एक आध दो दिन बाद इसका फैसला सुना दिया जाए। तो उम्मीद तो ये है कि इसका जो केस है, वो ऑर्डर है, वो रिजर्व हो जाएगा 4 जनवरी को। ठीक है, यही आशा करते हैं कि जल्दी रिजल्ट आएगा तब ऐसे ही आ सकता है, अदरवाइज रिजल्ट जल्दी नहीं आएगा। ठीक है, तो ये आशा की जा रही है। और साथियों, एक केस और है, आपको मालूम है एक केस कौन सा है, जो 7 प्रश्नों वाला केस है। 7 प्रश्नों पर याचिका लगाई गई थी कि 7 प्रश्न इसमें चैलेंज किए गए हैं, ये भी बड़ा मामला है। तो ये इस मामले को अब कोर्ट 20 तारीख को सुनवाई होनी थी उसमें, अभी उसका कोई अपडेट निकल के नहीं आया कि क्या हुआ है उसमें। ठीक है साथियों, अगर आपके किसी के पास नॉलेज हो तो बताना उसके बारे में। लेकिन इसकी डेट तो 4 जनवरी दे दी गई है। एक केस की जो हियरिंग डेट है वो 9 जनवरी है और एक केस की हियरिंग डेट 29 जनवरी की बताई जा रही है। तो ऐसा प्रतीत नहीं होता कि ये सारे केस जनवरी में निपट जाएंगे। जब केस नहीं निपटेंगे तो रिजल्ट नहीं आएगा। आपको मालूम है result depend on the case, सारा का सारा पूरा का पूरा डिपेंडेंट है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा डिपेंड है एक प्रश्न पर, उज्ज्वला वाले पर। इसका निर्णय आएगा तो रिजल्ट वो दे देगा, क्योंकि उसने पहले भी बोल दिया था कि इसके प्रश्न के बिना आपका रिजल्ट नहीं दिया जाएगा। ठीक है साथियों, ये इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। और मैंने बताया कि अगर सारे केस निपट जाएंगे तभी जनवरी में इसका फाइनल रिजल्ट, वो दिसंबर फरवरी के लास्ट वीक में इसका फाइनल रिजल्ट आ पाएगा। क्या ऐसा हो पाता है ये तो देखने वाली बात रहेगी, और रिजल्ट आएगा तभी कुछ संभावना बढ़ेगी। क्योंकि देखो एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, जैसे कि बहुत सारे साथी ये कहते हैं कि इसका री एग्ज़ाम हो। देखो साथियों, री एग्ज़ाम होता तो उसी टाइम पे आयोग कोई ना कोई एक्शन लेता, सरकार कहती कि भैया इसको कैंसिल करो, भर्ती को री एग्ज़ाम कराओ। ठीक है, ये बुरा मानने वाली बात नहीं है। अगर री एग्ज़ाम होगा ना इस भर्ती का तो पाँच साल में भी भर्ती पूरी नहीं हो पाएगी। आप देख रहे हो हाल, ये तुम्हारा जो यूपी वीडियो है उसका कोई डेट का अता पता तक नहीं है कि कब इसका मतलब उसका परीक्षा होगी, मतलब री एग्ज़ाम होना है उसका, ये सरकार ने कैंसिल किया था वो तो, लेकिन उसका ये भी अता पता नहीं है कि परीक्षा होगी कि नहीं होगी, पता नहीं कब होगी, यही नहीं मालूम पड़ पा रहा है। कब से उसका डिसीजन आया है कि परीक्षा कराओ, तो यूपी ट्रिपल एस सी आयोग इतना ढीला आयोग है, उसे होता ही नहीं कुछ भी। बात समझ में आ रही है। और एक सर वक्तव्य जो CM योगी साहब का है, तो ये कहते पाए गए वो, उन्होंने दो तीन दिन पहले की स्पीच है, उन्होंने ये कहा था कि यूपी में जितनी भी भर्तियां हो रही हैं भ्रष्टाचार मुक्त हैं, 100% ट्रांसपेरेंसी है और 0% भ्रष्टाचार है। आप इस वक्तव्य से, मुख्यमंत्री योगी जी के इस वक्तव्य से आप कितने सहमत हैं या असहमत हैं, मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताएं। ऐसा प्रतीत तो नहीं होता है। जैसे अभी अब देख लो जितनी भी भर्ती मेरे सामने हुई है, अभी तुम्हारी उनहत्तर हज़ार भर्ती हुई, अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाली भर्ती हुई, सब में धांधली हुई, जमकर धांधली हुई। वीडियो का उदाहरण है आपके पास में, lekhpal का उदाहरण है, तो कैसे आप कह सकते हो कि 0% भ्रष्टाचार है? और उनकी सुई एक ही जगह आके अटक जाती है कि 2017 के बाद जितनी भर्तियां हुई हैं एकदम पारदर्शी तरीके से हुई हैं। क्या आपको ऐसा लगता है? अगर ऐसा है तो कमेंट बॉक्स में लिख के अवश्य बताएं। अगर ऐसा हुआ होता ना साथियों तो यूपी, यूपी lekhpal का रिजल्ट नवंबर में हो गया होता, अब तक सबके डीवी हो गए होते और मई में, मार्च में आपका फाइनल रिजल्ट आके आपको ज्वाइनिंग मिल जाती। लेकिन ये रिजल्ट भी नहीं आ रहा है मार्च तक, तो मुझे ऐसा लगता है। ठीक है साथियों, तो आप ज़रूर ये कमेंट करें कि CM योगी जी का जो ये तुम्हारा वक्तव्य है कि 0% भ्रष्टाचार, 100% ट्रांसपेरेंसी, क्या सारी भर्तियों में ऐसा हो रहा है, क्या सिर्फ हवा हवाई बातें हैं? ठीक है साथियों, तो यही न्यूज़ थी आपके लिए। तो ये अगर इसका जो मैंने बता दिया कि जो 19 दिसंबर का था वो 4 जनवरी को हो गई, ठीक है, एक की 9 जनवरी को हियरिंग होनी है, एक को 29 जनवरी को होनी है। तो देखते हैं कि जनवरी में सारे केस निपटते हैं तभी इसका फाइनल रिजल्ट आ पाएगा फरवरी के लास्ट वीक में, और मार्च में आपके डीवी हो पाएंगे। और ज्वाइनिंग तो देखो टाइम लगता है उसमें तो, लेकिन इतना तो हो जाए काम, जिसका, जिसको जॉब मिलनी है उसको तो मिल जाए। ठीक है साथियों, तो ये सारी प्रक्रिया हैं तो जो मैंने बता दी, और इस पे अवश्य कमेंट करना है आपको क्या लगता है आपको। देखो किसी, आप किसी पार्टी से जुड़े हों चाहे किसी पार्टी से ना जुड़े हों, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो मुख्यमंत्री हैं वो पूरे यूपी के हैं। ठीक है, तो इनका जो बयान है वो मायने रखता है। ठीक है, आप ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके बताएं क्या ऐसा है या नहीं है। ठीक है, क्या मुझे ही लगता है कि भ्रष्टाचार हो रहा है, कि आपको लग, नहीं लगता कि भ्रष्टाचार है या नहीं है? ठीक है साथियों, और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो। ठीक है साथियों, धन्यवाद।